Namaskar Dosto, स्वागत है फिर अगर आपका DVP Reviews। वैसे कि आप देख रहे हैं इस वीडियो में हम टेस्ट करने जा रहे हैं इस bavaria flavoured malt drink को, जिसमें जो है जीरो परसेंट आपको जो अल्कोहल देखने मिलता है, मतलब ना के बराबर, बिल्कुल अल्कोहल इसमें जो है नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये जो है क्लासिक माल्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसका एक तरह से जो है फ्लेवर है। हॉलैंड यहाँ पे लिखा है सिंस 1719, साथ ही में यहाँ पे इंपोर्टेड लिखा है, उसके बारे में आपको आगे बता देता हूँ। यहाँ पे किसी की तो है सिग्नेचर इस तरह से। बात करते हैं इसके नेट कंटेंट की, तो इसका जो नेट कंटेंट है यहाँ पे दिया गया है 330ml है। प्राइसिंग की बात करो तो इंपोर्टेड प्रोडक्ट है, जहाँ से परचेस किया था वहाँ पे इसकी जो प्राइसिंग उन्होंने रखी थी नाइन्टी रुपीज़। इस कैन के ऊपर कहीं पे भी जो है प्राइसिंग उन्होंने मेंशन की नहीं है। फिर जो है बात करते हैं इसके Ingredients की, तो यहाँ पे जो आपको इसके Ingredients जो देखने मिल जाएंगे और यहाँ पे जो है इंग्लिश में इन्होंने Ingredients दिए, जो कि अच्छी बात है। तो स्पार्कलिंग नेचुरल मिनरल वाटर है, बार्ली माल्ट और जो हॉप्स है उसके बारे में आपको दिखा देता हूँ मैं। तो ये जो Ingredients एक तरह से बियर में ऐड किए जाते हैं, तो ये जो बार्ली माल्ट है वो ये वाला इंग्रेडिएंट है, और जो ये हॉप्स इन्होंने लिखे लास्ट में वो ये वाला इंग्रेडिएंट है। तो इस तरह से बियर वाले इंग्रेडिएंट है, लेकिन अल्कोहल जो इसमें नहीं ऐड किया हुआ है। फिर जो बात करते हैं इसके न्यूट्रिशन फैक्ट्स की, तो यहाँ पे इसके सारे न्यूट्रिशन फैक्ट्स है एज पर हंड्रेड एम एल और पर सर्विंग ऑफ 330ml भी यहाँ पे इन्होंने दिए हुए हैं। तो आप इन्हें जो है पॉज करके जो है पढ़ सकते हो। और फिर जो है बात करते हैं इसकी manufacturing date and best before की, तो यहाँ पे जो है कैन के नीचे की तरफ जो इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट भी और बेस्ट बिफोर भी है, जो मुझे अच्छी बात लगी, क्योंकि मोस्ट ऑफ the जो इंपोर्टेड प्रोडक्ट होते हैं उनके ऊपर जो है मैन्युफैक्चरिंग डेट नहीं होती, तो यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग डेट है, यहाँ पे बेस्ट बिफोर है। तो इसे देखते हुए इसकी जो शेल्फ लाइफ अराउंड सिक्स मंथ्स की फ्रॉम डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग, और इस तरह से आपको इसे स्टोर करना, यहाँ पे इन्होंने जो है स्टोरेज कंडीशंस भी जो है दी हुई है। ऑब्वियसली आपको जो इसे रेफ्रिजरेटर में रखना है ताकि ये लॉन्ग लास्टिंग फ्रेश रहे। फिर जो बात करते हैं इसके मैन्युफैक्चरर की, तो जिसकी जो मैन्युफैक्चरिंग है यहाँ पे आप देख सकते हो प्रोड्यूस इन हॉलैंड, तो उनका एड्रेस भी यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है। और साथ ही में जो है इसे इंपोर्ट जो इंडिया में किया जाता है इस कंपनी के द्वारा, जो इसे इंडिया में इंपोर्ट किया जाता है, और जो import imported for Singapore by जो है इस कंपनी के द्वारा जो इसे सिंगापुर में जो इंपोर्ट किया जाता है। तो इसे इंडिया में जो है यहाँ पे इस कंपनी ने जो इम्पोर्ट किया होना चाहिए, ये वाले जो यहाँ पे इन्होंने बताई है। उसके अलावा जो है आपको कैन के ऊपर जो है कोई और ज़्यादा चीज़ें जो है देखने नहीं मिलती है। तो आप जो इसे ओपन कर लेते हैं और टेस्ट कर लेते हैं, एक तरह से जो है नॉन अल्कोहलिक जो है बियर की टेस्ट देने वाली जो ये ड्रिंक है, तो जिन्हें अल्कोहल नहीं पीना है लेकिन बियर की टेस्ट जो है पता करनी है, तो डेफिनेटली जो है इसे जो है ट्राई कर सकते हैं। तो इसे यहाँ से ओपन कर लेते हैं। तो हमने ज़्यादा शेक किया था इसलिए यहाँ पे जो है इसे मैं आराम से ओपन करूँगा और तो इसे ओपन कर दिया हमने और यहाँ पे आप कलर देख सकते हो। थोड़ा वेट करते हैं, एकदम बियर की तरह जो यहाँ पे आपको येलोइश कलर जो है देखने मिलता है इसका। और इसे जो मैं अभी टेस्ट करता हूँ और आपको बताता हूँ एक तरह से इसकी टेस्ट कैसे। तो टेस्ट करने के बाद जो है इसकी टेस्ट जो है एकदम ऑलमोस्ट जो है बियर की तरह आती है। जैसे कि इसमें Ingredients ऐड किए हैं जो बियर वाले हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया हॉप्स और जो बार्ली माल्ट है, वो स्पेशल Ingredients जो है वो जो है बियर में जो है यूज़ किए जाते हैं। तो उस तरह से जो आपको, और जो कलर है आप एकदम देख सकते हो बियर की तरह एकदम कलर है और कार्बोनेटेड ड्रिंक है ऑब्वियसली। तो उस तरह से जो आपको इसकी टेस्ट जो एकदम स्ट्रॉन्ग वैसे देखने मिलती है। मैं बियर पीने के जो यूज़ टू नहीं हूँ, मैं अल्कोहल जो है कंज्यूम नहीं करता हूँ बियर वगैरह। तो जो नॉन अल्कोहलिक जो इनके ड्रिंक है ये भी जो मतलब बहुत मतलब एक तरह से अलग ही टेस्ट है, बिटर है, थोड़ी कड़वी है और एकदम ऐसा लगता है कि एकदम मैं अल्कोहलिक बियर ही पी रहा हूँ, लेकिन ये जो है नॉन अल्कोहलिक है। तो इसमें एकदम उन्होंने जो है टेस्ट स्मेल भी वैसी आती है जैसे कि मैं कुछ बियर वगैरह ही पी रहा हूँ, लेकिन जो इसमें अल्कोहल नहीं है, नॉन अल्कोहलिक जो है बियर जो है ये आपको ये देखने मिलती है। इसलिए मैं ज़्यादा भी नहीं पी रहा हूँ, बस टेस्ट करके आपको बता रहा हूँ। तो अगर आप मतलब बियर पीना चाहते हो और बियर टेस्ट करना चाहते हो, बियर की टेस्ट कैसी होती है वगैरह क्या, लेकिन आपको अल्कोहल कंज्यूम नहीं करना है, तो आप डेफिनेटली bavaria के जो है फ्लेवर्ड माल्ट ड्रिंक को जो है, कार्बोनेटेड ड्रिंक को जो है ट्राई कर सकते हो। इस तरह से आपको जो है कार्बोनेटेड ड्रिंक जो है देखने मिल जाती है। मुझे तो इसकी टेस्ट जो है पसंद नहीं आई क्योंकि जो है मैं अल्कोहल और जो बियर वगैरह में जो ज़्यादा इंटरेस्ट रखता नहीं हूँ। लेकिन अगर आपको बियर की टेस्ट करनी है, जैसे अभी यहाँ पे मैंने टेस्ट करके देखी विदाउट अल्कोहल, तो डेफिनेटली जो आप इस ड्रिंक को जो है ट्राई कर सकते हो। तो आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को जो है लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए और सबसे ज़रूरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।